प्रिय विद्यार्थियों, मैं doctor Uma Bareth, associate professor Sanskrit. आज हम आनंदम के अंतर्गत कोरोना महामारी एवं घरेलू उपचार के विषय में चर्चा करेंगे। जैसा कि सर्वविदित है, आज सारा विश्व कोरोना महामारी से जूझ रहा है तथा यह बीमारी लगभग सारे संसार में अपने पाँव पसार चुकी है। हम जानते हैं कि इस बीमारी का लक्षण एक सामान्य जुकाम, खांसी, बुखार है, किंतु सबसे बड़ी समस्या यह है कि यह बीमारी एक से दूसरे व्यक्ति में बड़ी तेज़ी से फैल रही है तथा इस बीमारी पर विजय पाना इसीलिए मुश्किल भी हो रहा है। साथ ही डब्ल्यू एच ओ ने इस बीमारी को महामारी घोषित कर दिया है, जैसा कि सब जानते हैं। तथा आज इस बीमारी के इलाज के लिए लगभग विश्व के समस्त देश वैक्सीन, दवाई बनाने में जुटे हुए हैं, शोध किए जा रहे हैं तथा कुछ देशों ने तो वैक्सीन बना भी ली है, तैयार कर ली भी है, किंतु अभी दवाई के परिणाम का जो संतोषजनक निश्चित कोई भी इसका परिणाम हमारे सम्मुख नहीं है तथा सभी इससे इसीलिए भयभीत हैं, सहमे हुए हैं कि इस बीमारी का कैसे इलाज होगा और हम इस बीमारी से कैसे बचें। अब महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि इस बीमारी से कैसे बचा जाए, सावधानी कैसे बरती जाए। तो इसके लिए हमारे सरकार भी बहुत प्रयासरत है, जगह-जगह यहाँ पे प्रचार प्रसार इसका किया जा रहा है, पोस्टर लगे हुए हैं कि मास्क लगाएं, बिना मास्क कहीं भी प्रविष्ट न हो, भीड़ भाड़ वाले इलाके में अपना <clears throat> सामाजिक दूरी बनाए रखें। तो कहने का तात्पर्य यह है बच्चों कि इस कोरोना महामारी से ग्रसित व्यक्ति किस प्रकार अपना उपचार करे। जैसा कि हम जानते हैं कि इस बीमारी के कारण सभी बहुत डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं कि यदि हम कहीं जाएंगे तो हमें ये बीमारी लग जाएगी, और इसीलिए आज देखिए सारे स्कूल कॉलेज में बच्चों के लिए आना वर्जित है, बच्चों के लिए बंद है। साथ ही इस कारण उनका भविष्य भी अंधकार में दिख रहा है, जैसा कि आज स्थितियां बन रही है। तो मेरा जैसे कि इस बीमारी से कैसे बचा जाए, तो मेरा उत्तर है कि जब तक कोरोना की सटीक दवाई वैक्सीन नहीं बन जाती, हमें बहुत सावधानी बरतनी होगी, जैसा कि मास्क लगाना, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना, बार-बार साबुन से हाथ धोना तथा जहां साबुन, कई बार सफ़र आदि में साबुन उपलब्ध नहीं है तो सैनिटाइज़र का प्रयोग करना।
लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हमें आज इस उपचार, इस बीमारी को हराने के लिए या इस बीमारी पर विजय पाने के लिए कहें या इससे बचने के लिए हमें घर में उपलब्ध खाद्य पदार्थों, मसालों का उपयोग अधिक से अधिक करना चाहिए। सर्वप्रथम तो व्यक्ति को अपनी दिनचर्या को सुधारना होगा, समय पर सोना, समय पर उठना, प्रातः योगाभ्यास द्वारा अपने दिन की शुरुआत करनी चाहिए। साथ ही साथ गर्म जल, नींबू, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग, जायफल, तुलसी, अदरक इत्यादि, गिलोय इत्यादि का काढ़े के रूप में या खाद्य पदार्थों के साथ इसका सेवन करना चाहिए, जिससे कि हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास हो। सबसे मुख्य बिंदु यह है कि यदि हम हमारे शरीर को मजबूत बना लेंगे, उस कीटाणु, कोरोना के कीटाणु से लड़ने के लिए तैयार हो जाएगा हमारा शरीर, तभी हम इस पर विजय पा सकते हैं। और यह तभी संभव है जब हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो। साथ ही जैसे आज की generation fast food, junk food या बाहर के खाद्य पदार्थों का अधिक सेवन करते हैं, तो उन्हें इन सबको त्यागना होगा और घर में बना हुआ मौसम के अनुकूल भोजन का उपयोग करना होगा। यदि कोई व्यक्ति कोरोना से के लक्षण है उसके शरीर में या कोरोना बीमारी से ग्रसित हो जाता है कोविड नाइन्टीन से, तो उसे घबराना नहीं चाहिए, बल्कि धैर्यपूर्वक संयम से इसका इलाज करना चाहिए। इस समय योगी को नियमित तीन समय भाप लेना चाहिए, काढ़ा लेना चाहिए, अधिक से अधिक खट्टे फल का उपयोग करें जिससे कि उनमें इम्यून सिस्टम, रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास हो। और साथ ही हम रामदेव जी द्वारा प्रदत्त कोरोनल किट का उपयोग भी कर सकता है, कर सकते हैं, जो कि शुद्ध रूप से जड़ी बूटियों से निर्मित है। यदि फिर भी किसी को विशेष रूप से तकलीफ़ हो रही है या हम कह सकते हैं कि यह है कोई व्यक्ति यदि वृद्ध है या वह किसी गंभीर रोग से ग्रसित है तो उसे फिर डॉक्टर के पास भी जाना चाहिए, औषधालय से इलाज करना चाहिए, ये विशेष परिस्थिति के लिए है। किंतु कोई व्यक्ति यदि स्वस्थ है, सामान्य है, तो वह अपने इस घरेलू उपचार के द्वारा भी इसका इलाज कर सकता है घर में रहकर। अब मैं अंत में यही कहूँगी कि आयुर्वेद के अनुसार मनुष्य यदि नियमित योग व संतुलित आहार लेवे तो वह चिरायु जीवन जीता है तथा हम इस कोरोना महामारी पर विजय भी प्राप्त कर सकते हैं।